इस वीडियो में लोग बात करने वाले हैं अब देखने को मिलने वाला है अब देखो सेंटो रिन्यू होने के बाद नेट्फिल्स की तरब से जित्ती भी अपडेट्स आई है मैंने आप लोग को बाई टाइम बदाने की कोशिश करी है अब ही कुर्णिटली इसके प्रोडक्शन के उपर ही कुछ नई इन्फरमेशन हांच लगी है तो पिछली वीडियो मैंने आप लोग बताया था कि आप लोग को इस साल के end तक इसका जो प्री प्रोड़क्शन वाला वर्क होता है वो complete होता हुआ देखने को मिल जाएगा तो भाई finally उसके उपर ही एक confirmation आ चुकी है और उसके recording इस सीरीज ने अपना जो almost प्री प्रोड़क्शन वाला वर्क होता है इसको complete कर लिया है और अब सीरीज आप लोग को प्रोड़क्शन वाले फेस में जाते हो भी देखने को मिलेगी and reports अची है कि आप लोग को दो जाए इसके starting की quarter में ही series का जो shooting वाला work है वो देखने को मिल जाएगा maybe जब मैं इसके उपर अगला वीडियो बनाऊंगा तब तक इसका जो production का work है वो आप लोग को देखने को मिल जाए अगर उस time पर production work नहीं भी start होगा ति उस time जो भी नई update होगी मैं आप लोग को इंफर्म कर दूँगा अब देखो अगर बात करें आप लोग को जो इसका season 2 है के अंदर का story line देखने को मिलेगी तो makers ने अभी recent time में एक चीज़ confirm करिया है अब लोग को season 2 में एकदम ही नई story देखने को मिलने वाली है हाँ आप लोग को season 1 के references प्लस आप लोग को connection देखने को मिलेगा लेकिन आप लोग को जो games देखने को मिलेगी और जो आप लोग को storyline देखने को मिलेगी अब लोग को season 2 जो है वो mainly frontman के character के उपर ही focus करता हुआ देखने को मिलेगा कि उसके साथ past में क्या हुआ था अभी currently frontman क्या करने वाला है विकॉस आप लोग को frontman के बारे में shareman के अंदर बहुत जादा कुछ खास details में नहीं बताए गया है अब देखो आप लोग को गीहुन का character तो season 2 में return करता हुआ देखने को मिलेगा ही विकॉस इसको हम लोग को shareman के ending में भी tease करा गया था प्लस इसी साथ ही recently makers ने भी चीज़ confirm कर दी थी और frontman और गीहुन तो भाई 100% sure है कि आप लोग को season 2 के अंदर एक lead role में देखने को मिलने वाले है लेकिन इसी के साथ ही recent की reports गार्डिंग चले तो आप लोग को season 1 के कुछ और characters season 2 में देखने को मिल सकते हैं maybe आप लोग को उनका बहुत चोटा सा role देखने को मिले या फिर उनके flashback वाले scenes देखने को मिले लेकिन इस आप लोग को उनका कुछ नकुछ link इसके season 2 में देखने को मिलेगा recent की reports ने ये चीज़ confirm करी है सो अगर भाई last में बात कर लें इस series के season 2 के release की तो release में ऐसा अभी कोई भी change नहीं करा गया है इनकी makers का जो statement पहले आया था वह statement आप लोग को अभी भी सुनने को मिलता है और उसके recording चले तो makers पूरी कोशिश करेंगे कि शो आप लोग को 2023 के ending तक देखने को मिल जाए हाला कि जो मुझे लग रहा है और जिससाब से series का work चल दा है मेरे recording आप लोग को 2024 के early quarter में ये series देखने को मिलेगी मतलब कि आप लोग को January से March तक का wait करना पड़ेगा इसके season 2 के लिए हाला कि series के जो makers हैं उनका ऐसा कहना है कि वो लोग पूरी कोशिश करेंगे कि शो आप लोग को December तक वो present कर सकें तो अगर makers सही हो गए दिन आप लोग को शो 2023 के एंडिंग में देखने को मिल जाएगा अदर्वाइस आप लोग को 2024 के early quarter तक का wait करना पड़ेगा मतलब कि अभी आप लोग को minimum से minimum भी एक साल का wait करना है इसके CN2 के लिए और उससे पहले आप लोग को काफी अच्छे अपड़ेट इसके CN2 के पर सुनने को मिलती रहेंगी और जैसे मेरे को कुछ भी नया पता चलेगा वो मैं आप लोग को इन्फार्म कर दूँगा अभी कॉर्णटी मेरे को इसके पर यही कुछ नहीं इंफोमेशन मिली हुई थी अगर आप लोग को भाई ये वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर देना मिलते हैं आप लोग से अगले वीडियो में तिल देन टेके बाई पीस ओफ